बहुत ही सिंपल, आसान और झटपट बनने वाली रेसिपीज़ अगर आप चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। मेरे साथ बने रहिए हमेशा।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये जो bell icon है ना, इसे दबा दीजिए तो आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। Thank you.
आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही मज़ेदार सी चीज़ जो सबको बहुत पसंद है और वो है jalebi. और वो भी हम कैसे बनाएंगे? बिल्कुल इंस्टेंट, फटाफट। कई बार ऐसा होता है ना, मन करता है फटाफट कुछ मीठा खाना है, कुछ मीठा हो जाए, तो चलिए आज फिर हम झटपट से jalebi banate hain। बट हम उसमें क्या-क्या गलतियां कर देते हैं वो देखने वाली बात है। झटपट तो बन जाती है पर कहीं-कहीं कुछ गड़बड़ हो जाती है। कभी हमारी जो jalebi है वो फ्लैट हो जाती है, कभी वो प्रॉपरली कुरकुरी नहीं हो पाती, या कभी-कभी बिल्कुल सॉगी हो जाती है। तो ये सब प्रॉब्लम्स हम अपने इस वीडियो के अंदर सॉल्व करेंगे। मेरे साथ एंड तक इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए। तो चलिए किचन में इंडियन अरोमा की ओर चलते हैं, झटपट instant jalebi बना लेते हैं। आइए फिर चलें। और यहाँ मैंने एक cup maida ले लिया है और इसको मैं छान रही हूँ और साथ में इसमें दो चम्मच मैं besan मिला दूँगी और बस इसको अच्छे से छान लेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे दही। आधा cup मैंने इसके अंदर दही डाल दिया है और हम इसमें डालेंगे पानी। पानी भी आधा से पौना cup लग जाता है, पर हम इकट्ठा पानी नहीं डालेंगे। हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। जितने पानी की ज़रूरत है हम उतना ही इसको डालेंगे। तो बस अब मैंने पानी डालना शुरू कर दिया है और इसको मिलाना शुरू कर दिया है। हाथ से मिलाना सबसे बेटर रहता है, तो मैं हाथ से मिला रही हूँ। और देखिए आधा cup पानी डालने के बाद मेरा जो बैटर है वो ऐसा हो गया है। इसको बहुत अच्छे से मैं फेंट लूँगी। और बस अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक चम्मच असली घी। आप घी डाल दें, अगर आप घी नहीं डालना चाहते तो आप oil भी डाल सकते हैं, पर जब इंडियन मिठाई बनाओ असली घी का ना मज़ा ही कुछ और होता है। तो बस मैंने वो डाल दिया। मुझे लगा थोड़ा मेरा बैटर और थोड़ा सा लूज़ हो सकता था, तो मैंने एक टेबलस्पून के करीब इसमें पानी और डाल दिया है और इसे बहुत अच्छे से फेंट के हम थोड़ी देर के लिए ढककर किसी गर्म जगह पे रख देंगे। ये देखिए मैंने इसको क्लिंग कर दिया है और मैंने ना इसको अपनी गैस के पास रख दिया था, तो इससे क्या हुआ कि थोड़ा इसे फर्मेंट भी हो गया था और इसके अंदर थोड़ा सा, जो maida है वो फूल भी गया था। और यहाँ अब हम इतनी देर में क्या कर लेंगे, चाशनी की तैयारी कर लेंगे। तो दो cup मैंने इसमें चीनी ले ली है और इसमें दो ही cup मैंने पानी डाला है और इसको हम क्या करेंगे, उबलने के लिए रख देंगे। अब यहाँ जो चाशनी है ना वो बहुत मेन रोल प्ले करती है। तो सबसे पहले तो मैंने इसके अंदर डाल दिया ऑरेंज जो फूड कलर होता है वो, आप चाहें तो kesar के स्ट्रैंड्स कुछ डाल सकते हैं। और बस अब इसकी जो हमारे को चाशनी देखनी है ना वो चिपचिपी होनी चाहिए। जब एक तार की चाशनी होने वाली होती है ना, उससे पहले की जो कंसिस्टेंसी है हमें वो चाहिए। तो बहुत पतली भी नहीं होनी चाहिए और बहुत गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए। और ये हमारी गाढ़ जो चाशनी है वो जम ना जाए, इसके लिए मैंने एक इसमें नींबू का स्लाइस डाल दिया है।
और यहाँ हमने क्या किया था, घी को गर्म होने रख दिया है और आधे घंटे बाद देखिए मैंने अपना बैटर खोला। अब सबसे पहले तो मैंने इसके अंदर आधा चम्मच citric एसिड डाल दिया है और यहाँ मैं डाल रही हूँ इसमें eno. eno डालने से ना आपकी jalebi बड़ी बढ़िया और फर्स्ट क्लास बनती है। आप चाहें तो वन फोर टीस्पून इसके अंदर जो खाने का सोडा होता है ना वो भी डाल सकते हैं। और बस उस पर मैंने एक चम्मच पानी डाला जाकि जो कि eno जो है उसमें मिल जाए और बस ये तैयार हो गया। और अब हम यहाँ देखिए दिखाती हूँ मैं आपको हम कैसे कैसे बना सकते हैं। स्क्वीज़ी बॉटल से बना सकते हैं। हम चाहे तो पानी की बॉटल हमारे घर में सबके पास होती है पर्ल पेट की, हम उसमें छेक करके चाकू को गर्म करें और चाकू को ऊपर घुमा दें तो एक गोल सा छेक बन जाएगा, उससे स्क्वीज़ कर सकते हैं। या फिर जो हमारे पास पाइपिंग कोन होते हैं ना केक वाले, उससे कर सकते हैं। या दूध की थैली सबके घर में होती है तो उससे कोन बनाकर कर सकते हैं। तो हमारे पास जुगाड़ तो बहुत होती है, हम किसी भी तरीके से अपनी jalebi को पाइप कर सकते हैं। और देखिए कितना परफेक्ट हमारा बैटर बनके तैयार हो गया है। मैं आपको तीनों तरीके से बताऊंगी। तो देखिए सबसे पहले तो मैं इसको कोन में डाल देती हूँ और बस इसको नीचे तक आप ले आइए, जो कि जो कोन है उसके बिल्कुल एंड तक आपका जो बैटर है वो पहुँच जाए। और उसके बाद ना आप इसको उतना काटिए जितनी बड़ी आपको jalebi चाहिए, जितनी मोटी चाहिए। हमारे घर में पतली jalebi पसंद करते हैं तो मैंने बिल्कुल इसकी टिप थोड़ी सी काट दी है। और देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इससे इतनी पतली jalebi निकलेगी। अच्छा, अब ये देखिए हमारा तेल गरम हो रहा है। आप सबसे पहले देखिए मैंने कितना तेल डाला है इसमें। आपके पैन में तेल सिर्फ एक से डेढ़ इंच ऊपर होना चाहिए, उससे ज़्यादा तेल नहीं होना चाहिए, तेल या घी जो भी आप डालें। और सबसे बड़ी बात, आपका तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। अब देखिए मैं यहाँ पर तेल में jalebi डालकर आपको दिखा रही हूँ और डालते ही वो ऊपर फूल के आ रही है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है तेल का टेम्परेचर। देखिए कितनी बढ़िया कुरकुरी जो jalebi है मेरी तैयार हो गई है। और बस इसको हम क्या करेंगे, चाशनी में डाल देंगे। और जो चाशनी है ना उसका टेम्परेचर जो है वो बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, वो ठंडी नहीं होनी चाहिए। और बस इसको हम क्या करेंगे, जस्ट थर्टी सेकंड से वन मिनट तक, जब तक आपका दूसरा घान तैयार होता है, आप इसको चाशनी में डालिए और बस निकाल लीजिए। ये देखिए मैं आपको कोन में डालकर दिखा रही हूँ, ये मैं कोन से डाल रही हूँ। देखिए कितनी परफेक्ट हमारी jalebi बन रही है। मैं आपको तरीका बताती हूँ कि हम कैसे jalebi बनाते हैं। हम पैन के अंदर क्या करते हैं कि jalebi को जो हमारा कोन है या जिससे भी आप करें, इसको round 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 घुमाइए और बीच में लाकर इसे छोड़ दीजिए, स्टॉप कर दीजिए। जब हम छोटे थे ना तो रिडल थी कि jalebi को कैसे बनाते हैं, what is jalebi, तो we use to say round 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 cut. तो वही मैं कर रही हूँ, इसको राउंड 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 और सेंटर में लाकर इसे कट कर देते हैं, सेंटर में लाकर इसे जोड़ देते हैं। तो बस वही मेरे को याद आ गया। बट ये देखिए, ये मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि ये जो मैं jalebi बना रही हूँ ना, ये परफेक्ट नहीं बनी। आपने देखा तेल का जो टेम्परेचर था वो ठीक नहीं था, तो jalebi कितनी ज़्यादा फ्लैट हो गई है। तो ये मैं आपको दिखाना चाहती थी। और यहाँ देखिए जो मैंने वो पहला घान डाला था वो मेरा यहाँ पर jalebi ने जो उसको सिरप को सोक कर लिया है। और अब हम आ जाते हैं jalebi को पाइप करते हैं, किससे, अपनी देसी जुगाड़ से, जो है हमारी पर्ल पेट की बॉटल पानी वाली। तो देखिए उससे कितनी मज़ेदार jalebi बन रही है। बस round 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 and बीच में लाके स्टॉप।
तो बस आपकी perfect jalebi बनके तैयार हो जाती है। कितनी इजी है ना बनानी। और अब बना लेते हैं थोड़ी सी स्क्वीजी बॉटल से। हाँ, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जब भी आप इसको पाइप करें ना तो थोड़ा सा ऊंचे से करें, नहीं तो हाथ जलने का डर रहता है। और आप देख रहे हैं ना थोड़ा सा कॉर्नर कहीं कहीं उठ के आ रहा है, पर घबराइए नहीं, इसको जब हम बीच में लाकर इसको टक करेंगे तो हमारी जो jalebi है वो बिल्कुल परफेक्टली बाइंड हो जाएगी और वो खुलेगी नहीं कहीं से। देखिए क्या परफेक्ट शेप बननी शुरू हो गई है। ओहो हो, क्या मज़ेदार jalebi लग रही है हमारी, है ना। अभी से इतनी बढ़िया लग रही है तो आप देखिए ना सिरप में डाल के तो क्या बात है, क्या बात है। तब आप इसे कैसे भी खाइए, चाहे आप इसको दूध jalebi की तरह खाएं, चाहे इसको रबड़ी की तरह खाएं, रबड़ी के साथ खाएं, आप किसी भी तरीके से खाइए, आपकी jalebi बड़ी मज़ेदार होने वाली है। It's going to be a very special treat for anyone. आप जिसको भी खिलाना चाहते हैं वो आपकी वाह वाही कहे बिना रुक नहीं पाएगा, मैं सच कहती हूँ। और चलिए अब मैं आपको सुनवाती हूँ इसकी आवाज़ कि कितनी परफेक्ट और कुरकुरी करारी हमारी jalebi बनी थी। देखिए सुनिए आप भी, कितनी मज़ेदार, वाह वाह। और ये आपने देखा कितनी बढ़िया कुरकुरी आवाज़ आपको सुनाई दी इसमें आई ना, कितनी करारी आवाज़ है ना। इसलिए मैंने कहता पीछे की साउंड को बंद नहीं किया था कि जिससे कि आपको परफेक्ट आवाज़ जो है वो सुनाई दे इसकी। और चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। बहुत बढ़िया मज़ेदार jalebi बन गई है भाई, बड़ा मन कर रहा है इसको खाने का। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आ गई है तो प्लीज़ इस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए और इसे बनाइए, बनाकर मुझे बताइए कि आपकी jalebi कैसी बनी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आ गई है तो इसे शेयर कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और bell icon दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। चलिए तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में या नए व्लॉग में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Happy cooking to you all. और अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। और बाई चांस अगर आपको ये बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आई है तो प्लीज़ let me know कि अगर हुआ तो मैं उसको ज़रूर सॉल्व करूँगी आपकी क्वेरी को। चलिए तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अपना ध्यान रखिए। Happy cooking to you all.